नमस्कार दोस्तों, नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी लोगों का AI Asaan Hai YouTube channel पे। दोस्तों अगर आप चैनल में पहली बार आए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए ताकि आसान भाषा में, हिंदी भाषा में सभी लोग artificial intelligence, machine learning और deep learning सीख सकें और आप भी मॉडर्न technology सीख सकें like artificial intelligence, machine learning and deep learning, क्योंकि आसान भाषा में सिर्फ AI asaan hai पे ही सिखाया जाता है दोस्तों। तो चलिए आज शुरू करते हैं हम लोग Tensors Operations. इससे पहले हम लोग टेंसर क्रिएट कैसे करते हैं, टेंसर का डेटा टाइप क्या होता है, टेंसर का एट्रीब्यूट क्या होता है और कुछ इंपॉर्टेंट ऑपरेशंस भी हमने देखे थे कि एक टेंसर को एक सीपीयू से दूसरे सीपीयू में कैसे मूव करेंगे, सीपीयू से जीपीयू में कैसे मूव करेंगे, क्या कुछ एरर आएगी, इसके बारे में हम लोगों ने पिछली वीडियो में देखा था। मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि आप सब पिछली वीडियो को एक्सेस करें, उसको देखें और उसमें छुपी हुई जानकारी से आप अवगत हों। तो हम लोग चलते हैं Tensors Operations. टेंसर ऑपरेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, किसी भी डेटा टाइप का ऑपरेशंस बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। पाइथन, पाइथन में ऑपरेशन जानना या फिर डेटा टाइप क्या होते हैं ये जानना, नमपाई को जानना, या कोई भी आप लाइब्रेरी पढ़ रहे हैं तो उसके बारे में ऑपरेशंस जानना, वो लाइब्रेरी कर क्या सकती है उसके बारे में जानना बहुत ही जरूरी होता है। ठीक है, तो हम लोगों ने टेंसर को क्रिएट कर दिया। हम लोग करेंगे, देखेंगे कि अब क्या क्या ऑपरेशन हम लोग कर सकते हैं। जैसे कि हम लोग इम्पोर्टेंट कोई हमें अपने डेटा का, टेंसर का अगर कोई इंपॉर्टेंट पार्ट एक्सेस करना हो, पोर्शन एक्सेस करना हो तो उसको कैसे एक्सेस करेंगे, हम लोग मैनिपुलेट कैसे करेंगे अपने टेंसर के एलिमेंट को, कैसे दो टेंसर को कंबाइन करेंगे और किस तरीके से टेंसर्स को हम लोग स्प्लिट करेंगे, और भी जो मैथमेटिकल इंपॉर्टेंट फंक्शन है, मैथमेटिकल इंपॉर्टेंट ऑपरेशंस हैं, वो सभी हम लोग देखेंगे कि किस तरीके से हम लोग टेंसर का यूज करके कर सकते हैं। तो कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पे फंक्शन है, इंपॉर्टेंट ऑपरेशन है, जैसे इंडेक्सिंग हो गया, स्लाइसिंग हो गया, combining and splitting the tensors, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इनको कैसे करना है इनके बारे में हम लोग थ्योरी के थ्रू भी जानेंगे और प्रैक्टिकल करके भी हम लोग जानेंगे। तो आज का सेशन बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। ठीक है, हम स्प्लिट करेंगे, हम टेंसर को कंबाइन करेंगे, हम टेंसर का इंडेक्सिंग करेंगे और जो भी इंपॉर्टेंट फंक्शन है, जो भी इंपॉर्टेंट ऑपरेशन है, वो सभी हम लोग आने वाले कोड में करेंगे। आपको एक बात ध्यान देना है कि आप स्लाइसिंग कर सकते हैं, इंडेक्सिंग कर सकते हैं अपने टेंसर की in the same way as you use to do in NumPy array. ठीक है, जैसे नमपाई अरे में आप करते थे उस तरीके से आप कर सकते हैं। ठीक है, indexing and slicing will return tensor even if the array is only a single element. अगर आपका अरे में एक सिंगल एलिमेंट है तो भी इंडेक्सिंग और स्लाइसिंग के थ्रू आप एक टेंसर रिटर्न करा सकते हैं, आपको टेंसर ही मिलेगा। ठीक है ना, कैसे, आपको ये आइटम फंक्शन का यूज करना होगा उसके लिए। ठीक है, चलिए कुछ कोड हैं उनके माध्यम से हम लोग समझने की कोशिश करते हैं कि कैसे हम लोग इंडेक्सिंग करेंगे, कैसे स्लाइसिंग करेंगे और क्या आउटपुट मिलेगा। क्योंकि अगर हम लोग ऑपरेशन कर लेंगे, हम लोग एक बार प्रैक्टिकल के थ्रू हैंड्स ऑन करेंगे तो हमें ज़्यादा याद हो जाएगा। ये देखिए हमारा x इक्वल टू टेंसर एक दिया हुआ है, x equal to torch dot tensor करके हमने एक टेंसर बनाया हुआ है आपने। ठीक है, इसको हमने प्रिंट करवाया, जब इसको हमने प्रिंट करवाया तो हमारा आउटपुट मिला टेंसर्स, ठीक है। इसमें कितनी रो कितने कॉलम है ये देखिए, इसमें वन, इसमें वन टू थ्री फोर रोज हैं और टू कॉलम है। इसको अगर मैं मैट्रिक्स में अगर लिखना चाहूँ तो ऐसे भी लिख सकता हूँ, one two three four five six seven eight, ठीक है। ये हो गया आपका मैट्रिक्स, ये हो गया आपका फर्स्ट रो, ये हो गया सेकेंड रो, ये हो गया थर्ड रो, ये हो गया आपका फोर्थ रो। इसमें दो कॉलम है, वन एंड टू। इस तरीके से ये फोर क्रॉस टू का मैट्रिक्स आपको बन के मिल गया, ठीक है ना। तो ये आपका आउटपुट आ गया। अब हमें क्या करना है, इंडेक्सिंग रिटर्न्स ए टेंसर, क्योंकि आपने अभी पढ़ा था कि जब हम अपने टेंसर का इंडेक्सिंग करते हैं तो वो भी हमें एक टेंसर ही रिटर्न करता है, ठीक है ना। तो हमें क्या करना है, प्रिंट एक्स वन वन, यानी प्रिंट क्या करना है हमें, टेंसर का फर्स्ट रो का first, first row first column का जो एलिमेंट है उसे हमें रिटर्न करवाना है, ठीक है ना। अब चूंकि आपको पता है कि टेंसर एक पाइथोनिक नेचर को सपोर्ट करता है, PyTorch भी पाइथोनिक है, इसीलिए हम लोग इंडेक्सिंग जो है जीरो से शुरू होगी। तो यहाँ पे जो है जीरो हो जाएगा, जीरो वन टू थ्री, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो वन लिखा है वो ये वाला हमारा रो एक्सेस करेगा, ठीक है ना, ये वाला रो एक्सेस करेगा। और फिर वन यानी कि जीरो वन यानी दूसरा कॉलम, तो यहाँ पे ये वाला रो हमारा एक्सेस करेगा। और जो इसके सामने ठीक सटीक ये है फोर, यही हमारा वो एलिमेंट है जिससे हम लोग एक्सेस करना चाहते हैं, इसलिए इसका आउटपुट आया टेंसर फोर, ठीक है ना। उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। अभी इसको हैंड्स ऑन के थ्रू भी देखेंगे, अभी मैंने इसको समझाया और ये भी देखूंगा कोड रन करके क्या आता है, ठीक है ना। अब आपको indexing returns a value as a Python number, ठीक है। उसी के बाद अगर हम लोग डॉट आइटम लगा देंगे तो हमें पाइथन नंबर की तरह हमें एक आउटपुट मिल जाएगा। यहाँ तो हमें आउटपुट टेंसर की तरह मिला, लेकिन यहाँ पे हमें एक पाइथन सिंगल नंबर की तरह हमारा आउटपुट निकल जाएगा, ठीक है। तो चलिए इसको हम लोग हैंड्स ऑन के थ्रू देख लेते हैं, क्योंकि हैंड्स ऑन करना बहुत जरूरी है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ थ्योरी थ्योरी पढ़ना है। तो इसके लिए मैंने ऑलरेडी कोड लिखा हुआ है और मेरा Google Colab environment already GPU से कनेक्टेड है। जीपीयू से कनेक्ट करवाने के लिए आपको कुछ एक्स्ट्रा मेहनत करने की जरूरत नहीं है, आपका गूगल कोलैब खुद ही जीपीयू से इंटीग्रेशन, खुद ही कनेक्शन आपको प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो चलिए इस कोड को हम रन करके देख लेते हैं हमारा क्या आउटपुट आता है। इस कोड को मैंने रन किया, ये कोड हमारा सक्सेसफुली रन हो गया, क्योंकि यहाँ पे आपको ग्रीन टिक का निशान बन के आ गया, ठीक है। तो हम देखते हैं आउटपुट में क्या आया है। आउटपुट को एक बार हम चेक कर लेते हैं। तो ये हमारा आउटपुट आया one two three four five six seven eight और टेंसर फोर एंड एलिमेंट फोर, ठीक है। जो सेम हमने आउटपुट आपको दिखाया था वही यहाँ पे आउटपुट आपका आ गया है, ठीक है। अब चलिए हम लोग चलते हैं अगले पोर्शन पे। अगले पोर्शन में क्या है, इन द फॉलोइंग कोड, कुछ सेट ऑफ कोड्स हैं उसमें हम कुछ दूसरा ऑपरेशन करके देखेंगे। In the following code we see that we can perform slicing using Same start end and step, जैसा आप पाइथन या नमपाई अरे में स्लाइसिंग करते थे, start element, end element and step, मतलब कितना स्टेप आपको इसकी स्लाइसिंग करनी है, वैसे ही सेम आप टेंसर में भी करेंगे, ठीक है। टेंसर क्या था? टेंसर ये data structure used to store and manipulate your data. और टेंसर में यही तो है, जैसे पाइथन में डेटा टाइप होते हैं वैसे ही ये भी डेटा टाइप ही है, ठीक है, लेकिन बस इसका यूज हम लोग deep learning में करते हैं क्योंकि इसमें हमें large number of data, large dimension of data के साथ डील करना पड़ता है, इसीलिए ये टेंसर हमारा एग्जिस्टेंस में आया हुआ है। We can see, we can also use Boolean indexing to extract portion of data that meets certain criteria, ठीक है। बुलियन इंडेक्सिंग का भी हम लोग यूज कर सकते हैं और जो स्लाइसिंग है या जो नॉर्मल इंडेक्सिंग है उसका हम लोग यूज कर सकते हैं। तो अभी इस एग्जाम्पल में हम लोग स्लाइसिंग देखने वाले हैं, ठीक है। सेम कोड के ऊपर, सेम टेंसर के ऊपर हमें स्लाइसिंग देखना है। तो प्रिंट एक्स टू वन, ठीक है ना। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब देखिए आप लोग, प्रिंट एक्स, एक्स ऐसे लिखा है, टू वन, इसको हमें प्रिंट करवाना है, ठीक है ना। तो यहाँ पे इसका मतलब ये है कि सेकेंड, सेकेंड रो, ठीक है, और फर्स्ट कॉलम का जो दो एलिमेंट है उसे हमें प्रिंट करवाना है, ठीक है ना। तो जो हमारा इनपुट है उसके पास आपको एक बार ले, लेके चलते हैं, ठीक है। तो सेकेंड रो, सेकेंड रो यानी कि हमारा ये जीरो वन, ठीक है ना। तो ये हमारा सेकेंड रो है, सेकेंड रो और फर्स्ट एलिमेंट, सेकेंड रो और फर्स्ट एलिमेंट, उसको हमें करवाना है। एक बार देख लेते हैं, आपको कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। Second row, second row and first column, ठीक है, ये हमें करवाना है, second row and first column, ठीक है ना। सेकेंड रो यानी कि यहाँ पे आपका फोर आएगा और फर्स्ट कॉलम टू आएगा। इसको हमें आउटपुट करवाना है तो क्या आएगा, फोर टू हमारा या टू फोर हमारा इसका आउटपुट आ जाएगा। क्या आएगा, टू फोर, ठीक है ना। तो इस तरीके से हम देख सकते हैं कि कैसे हम स्लाइसिंग कर सकते हैं अपने टेंसर की। ओके, तो अब आगे बढ़ते हैं, बुलियन इंडेक्सिंग। बुलियन इंडेक्सिंग क्या है? Only keep element less than five. तो इसके लिए कैसे करेंगे, प्रिंट टेंसर एक्स, फिर एक्स लेस देन फाइव, ठीक है ना। जिनकी वैल्यू पाँच से कम होगी सिर्फ वही प्रिंट होंगे, तो वन टू थ्री फोर ये पाँच से कम है, बाकी छः सात आठ भी हैं वो पाँच से ज़्यादा हैं, इसलिए वो प्रिंट नहीं होंगे, ठीक है ना। अब चलते हैं अगले वाले पे हम लोग। PyTorch also support transposing and reshaping arrays as shown in the next few line of code. हमें ट्रांसपोज करना हो या रीशेप करना हो अपने अरे का तो भी हम लोग PyTorch में कर सकते हैं। अब देखिए पहला एग्जांपल है ट्रांसपोज अरे के लिए हम लोग x डॉट टी फंक्शन का यूज करते हैं या x dot capital T use कर सकते हैं। x डॉट कैपिटल टी लिखेंगे तो उसके बाद हम लोग पैरेंथेसिस नहीं लगाएंगे, केवल x डॉट टी लिखेंगे। स्मॉल टी लिखना हो तो x डॉट टी के बाद हम पैरेंथेसिस लगाएंगे, तब जाके वह हमारा ट्रांसपोज करेगा। अब देखिए प्रिंट एक्स डॉट टी मतलब हमें ट्रांसपोज करना है, ठीक है ना। तो इसलिए हमने टेंसर को ट्रांसपोज करना है। तो उसका आंसर क्या आएगा, जो हमारी रोज होगी वो कॉलम में चेंज हो जाएंगे, या जो कॉलम होंगे वो रोज में चेंज हो जाएंगे। तो हमारा कैसे था, हमारा कॉलम, हमारा आउटपुट ऐसे था ना, one one two three four five six seven eight, ठीक है ना। ये हमारा ऐसे वाले जो हैं वो रोज हैं और ऐसे वाले हैं वो लॉन्ग, वो कॉलम है। तो हमारा रो कॉलम में, कॉलम में हो जाएगा। तो यानी कि वन थ्री फाइव सेवन ये हमारे कॉलम है वो रो में हो जाएगा, वन थ्री फाइव सेवन एक हो जाएगा और टू फोर सिक्स एट दूसरा हो जाएगा एलिमेंट, ठीक है। इस तरीके से हमारा ये आउटपुट आ गया, ठीक है ना। Change shape, usually view is preferred over the reshape. View का हम लोग यूज करके अपने टेंसर का शेप भी चेंज कर सकते हैं। तो इसमें क्या है, टू फोर, पहले हमारा क्या था, दो, हमारा जो टेंसर था वो फोर क्रॉस टू का था, यानी चार रो दो कॉलम। लेकिन यहाँ पे कह रहा है X dot two, X dot view two four, यहाँ पे यानी कि आपका दो रो और चार कॉलम होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे दो रो और चार कॉलम हो गए, इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं वन थ्री फाइव सेवन और टू फोर सिक्स एट। तो ये हमारा दो रो और चार कॉलम ऐसे हमारा आ गया। व्यू का यूज करके हम लोग रीशेप कर सकते हैं, ठीक है ना। उसके बाद और हम लोग क्या कर सकते हैं, you can also combined or split tensor by using function like torch dot stack, ठीक है। टॉर्च डॉट स्टैक का यूज करके हम लोग अपने टेंसर को कंबाइन करेंगे और टॉर्च डॉट अनबाइंड का यूज करके हम लोग अपने टेंसर को स्प्लिट करेंगे, ठीक है ना। तो चलिए कंबाइन करना कैसे होता है उसको देखते हैं। Torch dot stack X X, इस तरीके से हम लोग लिखेंगे। Print y, y equal to torch dot stack comma x comma x और प्रिंट वाई, इसका आउटपुट कैसे आएगा, one two three four five six seven इस तरीके से आएगा, लेकिन दो बार ये आएगा, ठीक है, क्योंकि हमें टेंसर को कंबाइन कर रहे हैं, हमने दो बार लिखा हुआ है एक्स एक्स, इसलिए दो बार इसको यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। अब हमें टेंसर को स्प्लिट करना हो तो स्प्लिट करने के लिए हम लोग अनबाइंड फंक्शन का यूज करते थे। तो A B equal to X dot unbind diameter one, dimension one, one dimension में ही ये हमारे टेंसर को अनबाइंड करेगा या स्प्लिट करेगा। तो हमने क्या किया, ए बी पहला टेंसर, पहले ए फिर बी, ठीक है ना। तो A B equal to X dot unbind diameter one, print A B, यहाँ पे टेंसर वन थ्री फाइव सेवन और दूसरा हो गया टू फोर सिक्स एट, है ना। इस तरीके से हमारा टेंसर जो है स्प्लिट हो गया। अब इन सब का हम लोग हैंड्स ऑन भी कर लेते हैं। हैंड्स ऑन कर लेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छे से याद हो जाएगा। हैंड्स ऑन करने के लिए हम लोग गूगल कोलैब में गए। गूगल कोलैब में हमने ऑलरेडी कोड लिख रखा है, तो इसको एक बार रन करके भी देख लेते हैं कि क्या आउटपुट आता है आपके पास। तो पहला जो था प्रिंट एक्स कॉलन फिर टू वन, इसका आउटपुट आया टू फोर। अब फिर दूसरा है X print X where X is less than five, मतलब वो टेंसर के सभी एलिमेंट ले आओ जो पाँच से कम है, तो यहाँ पे इसका आउटपुट वन टू थ्री फोर आया, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं दूसरे कोड पे, ट्रांसपोज अरे। हमें ट्रांसपोज के लिए क्या बताया था, एक्स डॉट टी या एक्स डॉट कैपिटल टी का यूज किया जाता है। तो इसको कोड को भी रन कर लेते हैं हम लोग। तो अब देख लेते हैं क्या हमारा आउटपुट आता है। तो सेम आउटपुट जो हमारा वहाँ बुक में लिखा हुआ था सेम यहाँ पे भी आया हुआ है बाय रनिंग पाइथन कोड्स, ठीक है ना। अब हमें टेंसर को कंबाइन करना है, दो टेंसर को, तो ये हमारा जो टेंसर था वो रिपीट होके दो बार यहाँ पे आ जाएगा कॉमा के साथ। तो ये देखिए यहाँ पे आउटपुट में सेम आ गया। उसके बाद हमने टेंसर को स्प्लिट किया था, ठीक है, यूजिंग अनबाइंड अनबाइंड फंक्शन, ठीक है ना। तो हमारा टेंसर देखिए यहाँ पे स्प्लिट हो गया दो टेंसर में। पहले हमारा एक ही टेंसर था, लेकिन अब उसी एक टेंसर को हमने दो में स्प्लिट कर दिया, ठीक है। तो ये बहुत ही आसान ऑपरेशन है। आज के ऑपरेशन में हमने देखा कि कैसे टेंसर कंबाइन करें, कैसे स्प्लिट करें, कैसे स्लाइस करें और कैसे इंडेक्सिंग करें। ये सभी चीज़ें हम लोगों ने आज के इस वीडियो में देखा, ठीक है ना। अभी कुछ इंपॉर्टेंट फंक्शन है इंडेक्सिंग, स्लाइसिंग, कंबाइनिंग और स्प्लिटिंग ऑपरेशन रिलेटेड, वो हम लोग देखते हैं और बात करते हैं उनके बारे में, एक एक करके डिस्कस करेंगे ताकि आप जो है इन सब फंक्शन का भी यूज करना सीख जाएं। तो टॉर्च डॉट कैट ये क्या करता है, concatenates the given sequence of tensor in the given dimension, ठीक है ना। कॉन्केटिनेट करता है प्लस ऑपरेटर के द्वारा, जैसे हम लोग एक स्ट्रिंग को दूसरे स्ट्रिंग में कॉन्केटिनेट कर, कॉन्केटिनेट करते हैं, तो उसके लिए है टॉर्च डॉट कैट फंक्शन का यूज किया गया है। टॉर्च डॉट चंक क्या कर, का, क्या करता है, split a tensor into specific number of chunks, each chunks is a view of the input tensor, ठीक है। स्पेसिफिक नंबर ऑफ चंक्स में अगर आपके अपने टेंसर को डिवाइड करवाना है तो आप टॉर्च डॉट चंक फंक्शन का यूज करेंगे। टॉर्च डॉट गैदर फंक्शन क्या करता है, gathers value along an axis specified by the dimension, ठीक है ना। उसके बाद टॉर्च डॉट इंडेक्स सिलेक्ट क्या करता है, ये क्या करता है, return a new tensor that indexes the input tensor along a dimension using the entries in the index, which is a long tensor, ठीक है ना। उसके बाद मास्क सिलेक्ट क्या करता है, return a one dimension tensor that index the input tensor according to the boolean mask which is bool tensor. ये देखिए बूल टेंसर आया और लॉन्ग टेंसर आया, दोनों नया टर्म आया, आपको इसके बारे में जानकारी लेनी चाहिए। टॉर्च डॉट नैरो ये क्या करता है, return a tensor that is narrow version of the input tensor, ठीक है। अगर आप अपने इनपुट टेंसर का नैरो वर्जन चाहते हैं तो आप टॉर्च डॉट नैरो का यूज करेंगे। टॉर्च डॉट नॉन जीरो क्या करता है, return the indices of a non zero element, मतलब आपके जो टेंसर में नॉन जीरो जो एलिमेंट है उनका इंडिसेज आपको चाहिए तो torch dot non zero function का आप यूज करेंगे। टॉर्च डॉट रीशेप ये हमने आपको बताया है।
Return a tensor with the same data and numbers of element as the input tensor but a different shape. ठीक है, यहाँ पे आपका सेम इनपुट रहेगा, सेम डेटा रहेगा, लेकिन शेप ही डिफरेंस होगा। रीशेप मतलब आपके टेंसर को रीशेप करना है। इससे अच्छा होता है use view instead to ensure the tensor is not copied. View का यूज करके भी आप अपने टेंसर को रीशेप कर सकते हैं। टॉर्च डॉट स्प्लिट का यूज करके अभी देखिए उसका हमने ऑपरेशन भी देखा था। Split the tensor into chunks, each chunk is a view or sub division of the original tensor. मतलब आपका कोई टेंसर है उसको आप चाहते हैं दो तीन टेंसर में चेंज करना, तो टॉर्च डॉट स्प्लिट का आप यूज करके अपने टेंसर को स्प्लिट कर सकते हैं। अब देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है टॉर्च डॉट स्क्वीज, इसका फंक्शन बहुत यूज होता है, स्प्लिट का यूज होता है, स्क्वीज का यूज होता है। स्क्वीज क्या करता है? Return a tensor with all dimensions of the input tensor of size one removed. ठीक है, साइज वन उसमें से रिमूव्ड हो जाएगी, तो हम लोग टॉर्च डॉट स्क्वीज का स्क्वीज का यूज करते हैं। टॉर्च डॉट स्टैक का यूज कैसे होता है? Concatenates a sequence of tensor along a new dimension. ठीक है, अगर आपको अपने टेंसर्स की सीक्वेंस को एक नई डायमेंशन के अलोंग कॉन्केटिनेट करना है तो आप टॉर्च डॉट स्टैक का यूज करेंगे। टॉर्च डॉट टी ये क्या होता है? Expects the input to be a two dimension tensor and transpose dimensions zero and one. इसके लिए हम इसका यूज करेंगे। टॉर्च डॉट टेक ये क्या करता है? Return a tensor at specified indices when slicing is not continuous. ठीक है, स्लाइसिंग रोकना है तो उसके लिए हम लोग टॉर्च डॉट टेक का यूज करेंगे। वो क्या करेगा? Return a tensor at specified indices, specific index पे आपके रिटर्न टेंसर को रिटर्न करेगा। टॉर्च डॉट ट्रांसपोज ये करता है, transpose only the specified dimensions. ठीक है, इस तरीके से टॉर्च डॉट अनबाइंड ये क्या करता था? अभी हमने इसका ऑपरेशन भी करके देखा था। Remove a tensor dimension by returning a tuple of removed dimension. ठीक है, टॉर्च डॉट अनस्क्वीज, अभी हमने टॉर्च डॉट स्क्वीज देखा था, अभी टॉर्च डॉट अनस्क्वीज क्या करता है? Return a new tensor with dimension of size one inserted at the specified position. ठीक है, आपके एक डायमेंशन को या और ऐड कर देता है स्पेसिफाइड पोजीशन पे। टॉर्च डॉट वेयर इसका यूज क्या होता है? Return a tensor of selected elements from either one of two tensors depending on the specified condition. ठीक है, तो ये रहे कुछ टेंसर के इंपॉर्टेंट फंक्शन जो हम लोग ऑपरेशंस में कर सकते हैं। स्लाइसिंग, इंडेक्सिंग, अनबाइंडिंग, कंबाइनिंग इत्यादि जो टेंसर के ऑपरेशन होते हैं उससे रिलेटेड और भी जो ऑपरेशन होते हैं उसमें ये फंक्शन का यूज हम लोग करते हैं, जो भी हमने बात की। तो आप दोस्तों इस बुक के माध्यम से उनको पढ़ सकते हैं।
Some of these function may have redundant. However, the following key distinction and best practices are important to keep in mind. कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको मैं बता देता हूं आपको, जो कि आप ध्यान में रखेंगे। Item equal to, sorry, item function is important and commonly used function to return the Python number from a tensor containing a single value. अभी इसका हमने हैंड्स ऑन भी करके देखा था, जिसमें आउटपुट फोर आया था, तो हमने वहां पे एक्स डॉट आइटम लिखा हुआ था और उसके बाद उसने हमें एक सिंगल वैल्यू रिटर्न करके दिया था। Use view instead of reshape. Reshape की जगह अगर आप, आप व्यू, व्यू यूज करें अपने टेंसर को रीशेप करने के लिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। Using reshape may cause the tensor to be copied depending on its layout in memory. View ensure that it will not copy. ठीक है, व्यू से आपका टेंसर जो है कॉपी नहीं होगा और मेमोरी में जगह भी नहीं है घेरेगा, इसलिए व्यू का यूज करना चाहिए रीशेप के स्थान पे। ठीक है, x dot t and x dot t small with parenthesis is a simple way to transpose one D और टू डी टेंसर। ठीक है, ये तो था वन डी और टू डी टेंसर को ट्रांसपोज या करने के लिए। ठीक है, लेकिन अगर आपके पास मल्टीपल डायमेंशन का हो टेंसर तो उसके लिए उसको कैसे हम लोग ट्रांसपोज करेंगे। ठीक है, तो use transpose when dealing with multi dimensional tensor. आपको ट्रांसपोज फंक्शन का यूज करना है जब आप मल्टी डायमेंशनल का टेंसर को ट्रांसपोज करना चाहें तो। जब आपका टेंसर वन डी और टू डी से ज्यादा डायमेंशन का हो तो आप वहां पे ट्रांसपोज फंक्शन का यूज करेंगे। अब देखिए टॉर्च डॉट स्क्वीज ये क्या करता है, this function is used often in the deep learning to remove an unused dimension. ठीक है, देखिए कितना इंपॉर्टेंट है। टॉर्च डॉट स्क्वीज फंक्शन का यूज कब करते हैं, जब हमें अनयूज्ड डायमेंशन को हटाना होता है तब टॉर्च डॉट स्क्वीज फंक्शन का यूज करते हैं। एग्जाम्पल के लिए a batch of image with a single image can be reduced from four D to three D. अगर आपके फोर डी डायमेंशन की इमेज है उसको थ्री डी में कन्वर्ट करना है तो आप टॉर्च डॉट स्क्वीज फंक्शन का यूज करके डायमेंशन रिड्यूस कर सकते हैं। जिससे आपने पढ़ा था प्रिंसिपल कंपोनेंट एनालिसिस, हम लोग अनसुपरवाइज लर्निंग में डेटा के डायमेंशन को रिड्यूस करने के लिए यूज करते हैं। उसी तरीके से टॉर्च डॉट स्क्वीज का भी यहाँ पे यूज होता है। द टॉर्च डॉट अनस्क्वीज, देखिए स्क्वीज और अनस्क्वीज ये क्या करता है, function is often used in deep learning to add a dimension of size one. देखिए स्क्वीज का यूज कब होता है, जब आपको डायमेंशन कम करनी हो, लेकिन अनस्क्वीज का यूज कब करना होता है, जब आपको एक डायमेंशन उसमें ऐड करनी हो अपने टेंसर में, तो आप हम लोग अनस्क्वीज का यूज करते हैं। ठीक है, Since most PyTorch models expect a batch of data as input, you could apply unsqueeze when you only have one data sample.
ठीक है, क्योंकि हमारा जो deep learning में इनपुट हम देते हैं तो वो एक वह एक यह एक्सपेक्ट करता है कि batch of data as input दिया जाना चाहिए। लेकिन अगर आपके पास केवल एक ही डेटा हो तो उसमें आप एक एक्स्ट्रा डायमेंशन ऐड करने के लिए आप अनस्क्वीज फंक्शन का यूज कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए देख लेते हैं, you can pass a three D image into torch dot unsqueeze to create a batch of one image. ठीक है ना, एक, एक इमेज का बैच क्रिएट कर सकते हैं यूजिंग वन स्क्वीज फंक्शन। तो इस तरीके से हमने देखा कि पाइथन, PyTorch में या टेंसर में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट ऑपरेशन होते हैं उसके बारे में हम लोगों ने बात की। ठीक है, तो अगली वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे कि tensor operations for mathematics, mathematics में हम लोग टेंसर के कौन-कौन से ऑपरेशन कर सकते हैं। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि जो भी इम्पोर्टेंट फंक्शन रहेंगे उसके बारे में बात करेंगे। ठीक है, तो दोस्तों अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें दोस्तों।